वराणसी अस्तित ग्यानवापी परिसर को लेकर उत्तर-प्रदेश के मुख़ मंत्री योगी आधिटनात के ध्यान दिया है सीम योगी ने कहा कि ग्यानवापी को आज लोग दूसरे शब्दों में मसजीत कहते हैं लेकिन असर में ग्यानवापी साक्षात विश्वनाथ ही है। गुरकपुर में हिंदी दिवस पर आयोजित एक कारकरम में उन्होंने आदिश शंकर की कहानी सुनाई जिसमें उन्होंने कहा कि आदिशंकर ने जिस ग्यानवापी के लिए साधना की दुर्भागे से उस ग्यानवापी को लेकर लोग मस्जित कहते हैं आपको बता दें कि यह पहली बार नहीं है जब CM योगी ने ग्यानवापी पर बयान दिया है पिछले साल जुलाई में एक इं उसलिए समाज की ओर से यह प्रस्ताव आना चाहिए कि एतिहासिक गल्ती हुई है आचारे संकर जब अपने अग्यान से प्रिपूर्ण हो करके आगे की साधना के लिए वे कासी में आए तो कासी में साधसाथ भगवान विश्वनात ने उनकी परिक्सा लेनी चाहिए और वोने इस बात को देखा कि प्राता काल जब ब्रह्म मूर्थ में आदिसंकर गंगास्नान के लिए जा रहे होते हैं तो वहाँ सबसे अच्छूत कही जाने वाली एक सामान्य प्यक्ति के रूप में वह उनके मार्ग के सामने खड़े हो जाते हैं तो स्वाभाई प्रूप से आदिसंकर के मूँ से निकलता है हटो मेरे मार्ग से हटो तो सामने से जो चंडाल होता है वहाँ एक प्रस्न पूचता है क्या आप तो अपने आपको अद्वेत ज्यान की मर्मग्य मानते हैं आप किसको हटाना चाहते हैं आपका ज्यान क्या इस भौतिक काया को देख रही है इस भौतिक काया के अंदर बसेवे ब्रह्म को देख रही है अगर ब्रह्म सत्य है तो जो ब्रह्म आपकी अंदर है वही मेरे अंदर भी है और इस ब्रह्म सत्य को अचान करके अगर आप इस ब्रह्मो को ठुकरा रहे हैं इसका मत्माबाद का ये ज्यान सत्य नहीं है तो उन्होंने बहुचक थे एक चंडाल के मूँ से इस परकार की बात उन्होंने कहा कि आप कौन है मैं जानना चाहता हूँ उन्होंने कहा कि जिस ग्यान अब्यापी की साधना के लिए दुरुभाके से वो ग्यान अब्यापी आज लोग उसको दोसरे सब्तों में मस्जित कहते हैं लेकिन उन्हों ग्यान अब्यापी साकसाथ विश्वनात ही है जिस ग्यान अबाते की पास्टना के लिए आप केरल से चल करके यहां आए है मैं उसका साकसाथ स्वरूप विश्वनाथ हो तो अहां उनके सामने नत्मस्तक होते हैं और उन्हें इस बात का पस्याताप होता है कि नहीं यह जो भौतिक अस्प्रिस्यता है यह न केवल साधना के मारक का सबसे बड़ी बाता है बनकि राश्टी एकता और खंड़ता की भी सबसे बड़ी बाता है और इस बड़ी बाता को अगर हमारे समास में समझा होता ते देश कभी गुलाम नहीं होता